सो यह गाईज आप लोग देख रहे हैं समीद पडेल की और एक नई वीडियो सो आज का जो हमाँ टापिक रहेगा वह रहेगा मोटो व्लागिंग सेटप आप जैसे तेयर किया है जैसे मैंने यह मोटो व्लागिंग सेटप तेयर किया है motor vlogging setup तेयर करना easy है but main जो उसमें वो है मैटल थोड़ा जूगार हमें करना पड़ता है वो है that the best mic for motor vlogging setup आज का हमाँ topic रहेगा title और thumbnail से तो आपको पताय चल गया होगा और motor vlogging करने के लिए हमारी total 3 वीडियो आ चुकी है एक जो मैंने helmet purchase किया था उसकी अनबॉक्सिंग की थी हेलमेट रिवील किया था वुष्वीडियो में और हेलमेट अभी तक मैं आपको बताओ तो बैस्ट हेलमेट है मुझे यह प्राइक्स पॉइंट पे 1500-1800 तक की रिंज में मुझे यह जो हेलमेट है वो बैस लगा सेकेंड वीडियो में हमने अन्बोक्सिंग किया था इस एक्षन प्रो के जो माउंट है जिससे आप परफेक्ली मोटो लगिंग कर सकते हो आपको जुगाड नहीं करना पड़ता है इसमें आपका जो लुक है हलमेट का और वह पूरा सैटप का वह प्रोफेस्ट्क दिखेगा और आज का सेट अपक है टोपिक बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि आपने मुझे 1280 सस्क्राइबर्स कुछ हमारी फैमिली हो चुके है यूट्यूब पर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि आपने मुझे इतना तो आपने सपोर्ट किया ठैंक यू सो मुझे आपको मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने मुझे इधर 1280 आज हमारे चैनल पर सस्क्राइबर हो चुके हमारी इतनी फैमिली हो चुकी है आपको 1500 सस्क्राइबर्स तक मुझे आपको टार्गेट में आपको देता हूं 1500 सस्क्राइबर आप कंप्लीट करवा के दोगे तो मैंने आपके लिए एक सप्राइज प्लान किया है वो सप्राइज में रिवील करूँगा 1500 सस्क्राइबर जब कंप्लीट होगे तब थोड़े ही बाकी है कुछ 200 सस्क्राइबर्स ही बाकी है आपको जल से जल कंप्लीट करवा के देना है मुझे और एच तक यूट्यूब में मतलब के इतने कम सस्क्राइबर्स पर या फिर इतनी छोटी चैनल पर किसी ने भी इतना मतलब ऐसा रिवील नहीं किया होगा वो हम रिवील करेंगे 1500 सस्क्राइबर्स पर इसलिए आपके फ्रेंड्स या फिर उनको सबको आप बताइए और हमारी चैनल को प्रमोट कीजिए और प्रमोट करने के लिए ठैंक्यू सो मच चलिए यस सब बाते साइड पर रखते हैं टापिक पर बढ़ते और ये फ्राव को आपको सिर्फ मोटक लागिंक करना है तो आप का लंबा वायर है कि मैं यह helmet में भी एक्जास्न नहीं कर सकता यह बया का iueller हमेड में भी एक्जास्न नहीं हो सकता इसके लिए मैंने एक न्यूव कर्शेस किया हे पहले कि अन्बॉॉक्सिंक कर देते और वीडियो लास्ट तक देखना और वीडियो में आपको platform में बताऊंगा कि कैसे आपको disproportionately आपको अठेच करना और आज हम हम फिर्स तैंप मोट्रॉवग लगिंग करेंगे विद्ध ये वाला इसे ये वाले माइक से हम करेंगे अंबॉक्सिंग पहले ये वाले मायक प्रोड़क्ट तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा है मैंने भी एमेजॉन से पर्चेस किया है हमें इस थाइप के दो कुछ कार्ड्स देखने को मिलते हैं कैसे टाइप करना है वो सब हमें इंफोर्मेशन दिया है वो तो मैं आपको वीडियो में समझा दूंगा और यह रहा हमारा माइक का पाउच आपको माइक केरी करना है तो हमें इस साइप की कुछ केरी बैग में देखने को मिलती है और यह रहा हमारा माइक यह माइक मेरा लेन चामब देखने को मिलता है और साथ साथ में वो कण्वेटर भी आता है इसलिए बहुत मोटा सेट अप हो जाता है इसलिए इसमें पीटिंग भी नहीं आज़ी थी इसके करण है और हमेह इसमें कप कुछ और पशका एक अबrik और सकते हो और इस टाइब के हमें दो लॉक्स देखने को मिलते हैं कि आपको टीषट पे या फिर कहीं पे भी आपको यह recommending करता हैं तो आप टाइब इससे कर सकते हो और बोया का माइक में हमें इकी देखने को मिलते हैं वो भी मेरा टूट चुका है मैं आपको दिखा दूंगा अब हम सेट अप कर लेते हैं हेल्वेंट पे इसके लिए यह वाला माईक पर्चेस किया और आपको यह माईक जैसे आप पर्चेस कर रहे हो या फिर कोई माईक Mr. brands करों और आपको लगा देना है एक टाइम पर्मेनन्ट्ली वाला इपको कर देना है कि जब भी आपको जाफ वी आपको राइड पर जाना है तह अब सब्सक्राइब करते हैं करते हैं आफकर यह हमारा म्मिंट में इस नहींट हैं कि और यह पुरिंग करते हैं घृरी का सब्सक्राइब होनी चाहिए कि यह पैडिंग से वो निकल नी चाहिए और फिर आपको माइक पूरा आपको वायर सभी जगह पे अटेच लगा देना है तेपिंग से या फिर किसी से भी और फिर यह आउक्स का और मैं आपको वह प्रोसेस भी दिखा देता हूं यह जो हमारी पैडिंग्स है वह रिमूव होनी चाहिए तो आप और परफेक्टली आप इसदर माउंट भी कर सकते हो आपका माइक परफेक्टली मतलब अटेच हो जाएगा यह पैडिंग रिमूव होनी चाहिए यह हमारी पैडिंग्स रिमूव हो चुकी है अब हमें इदर अब हमें इदर माइक का जो यह वायर है वो नीचे की सैट ले लेना है और माइक हमें कोई भी हमें कॉर्णर पे रखना है बीच में हमें नहीं लगाना है माइक जो है वह यह अपको यह चीज जिन में रखनी है important चीज़ आपको बता देता हूं कि आपको माइक बीच में नहीं लगाना है मुखे समने जब आप मुखे समने यह आपका माइक अटेज करोगे तो होगा कि जब आप राइड कर रहे होगे तो अप जब ब्रीधिंग ब्रीड आउट कर रहे हो तो उसकी जो आवाज है आप जो और जो हमारा यह ओक्सवाल है वह आपको थोड़ा बहुत वायर है आपको बाहर रखना है कि आपको जहां पर भी अटेज करना है वहां पर आप अटेज कर सकते हैं नहीं यूज कर रहा तो फिर आपको इधर वीटा देना है ओके अभी हम हमारे पैडिंगiciones हो चुकिए है अब यह देख सेथकते हैं हमारी जो पूरी माइक का जो सेट अप था हो परफेक्टली जो डन हो चुक है मैंने क्या किया है जो Pi zwei को पैटर्ण है यह तेख सेकते हैं वहां पर मैने यह जो सब ने आप यह देख सेकते हो पहले कि वहाँ पे मैने ये वायर का अटेच कर दिया इसलिए क्या होगा हमें वहाँ पे ऐसे तो यह हमारा ऊपर यह जो पैडिंग से हमारी वह आ जाएगी इसके करण हमें इतना ज्यादा पता नहीं चलेगा क्योंकि वायर है वो वायर की जो साइज है वो काफी ज्यादा छोटी है इसलिए और अपको भी पर्मेनेंटली आप मोटो लगिंग करना मतलब पर्मेनेंटली आपको माइक अटेच करना ही है उसमें तो आप कुछ इस टाइप का कर दीजिए फिर आपको जम्हें आपको वो कड़ना निकलना माइक तो आप इजी लिए टेपिंग निकल दो वार इसली निकल जाएगा और इसमें आपको गनस्टीक वह यूज नहीं करना है वह मैं आपको बता देता हूं गनस्टीक यूज करोगी तहर्मो कॉल जो है उसके ऊपर से निकलेगा नह फिर यह full फूल जो है वो cover up हो चाएगा यह आप चेक आउट कर सेखते हो यह जो wire है और मैंने जो ox के लिए थोड़ा बहुत बाहर रखा हुआ है कि mobile के साथ attach करने के लिए यह आपको दिखा भी देता हूं मोबल के साथ attach करने के लिए मैंने इतना जो है वह वायर बाहर रखा है तो क्या होगा जब मेरे को यह एक्जस करना है जैसे उपर नीचे होगा तो वायर जो मोबाइल है वह उपर नीच होगा इसलिए ox का थोड़ा बहुत मैंने लंबा वायर रखा है और फिर नहीं यूज़ो तो आपको इधर ऐसे लगा देना है वापस कि और अब मैं आपको दिखा देता हूं कॉम्प्लीटली यह पैडिंग लगा कर पैडिंग लग जाएगी उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि कितना कवर अप हो जाएगा ओके यह जो आप साइड वाली मैंने पैडिंग एक साइड की मैंने लगा दी है यह आप देख सकते हो पूरा नीट एंड क्लीन सेट अप आएगा इसके नीचे वार रहेगा हमा और इधर भी मैं आपको पैडिंग लगा देता हूं उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूं कि पूरा जो है वह यह जो सेट अप हमने किया है जुगाड वाला यह वायर का अटेश्मेंट वह पूरा प्रापरली अंदर ही डग जाएगा इसलिए पूरा बाहर कुछ नहीं नहीं दिखेगा ओके इस साइड की भी पैडिंग्स है वह मैं लगा देता हूं पहले और आप देख भी लेना आपको राइट साइड या फिर लेफ साइड अपका फोन की जहां पे पोजीशन की वहां पे वह साइड साइड अपको यह वाला माइक कर देना हैं यह अब चेकड खेसको मैं नहीं किस σग्झी आँ है तरह आपको भी करना है और पूरा प्रापरली जो है वह दीखने में अच्छा लगेगा और फीटिंग भी आपकी प्रापरली हो जाएगी अब यह वाली जो पैडिंग ए वह भी मैं आपको लगा के दिखा देता हूं और और यह आपको देखनी है और एक बर तो मैं आपको दिखा देता हूं अब जो हमारा माइक का सेट आप है वीथ हमारा जो हेलमेट मैंने आपको दिखा आथा अब यह आप चेक आउट कर सकते हो पूरा नीट एंड क्लीन जो हमारा सेट अप है वह बन चुका है वह मैं आपको को दिखा देता हूं कि वह परफेक्टली अफ सेट अप भी तेक सकते हो कहीं बेबी ज्यादा वायर का और माइक का बहुत कम मैंने क्या किया है राइट साइड पे मैंने वह माइक है वह अटेच किया और लेफ साड में आउक्स का आपको यह चीज दियान में रखने है कि जहा है और पूरा नीटेंट क्लीन सेट अफ हमारा थीयर हो चुका है मोटा व lage अब पर्फेक्टली होगी हामारी और मैं अपको मोटा वलग नीग भी करके दिखा देता हूं कि मैक के साथ हमारी मोटा व्लागिंगों जो में जो है मोटा वलागिंग में वह यही कि आपका जो है वो क्लियर आना चाहिए क्रिस्टल क्लियर आएगा मैं आपको मोटर व्लागिंग में भी आपको दिखा दूंगा फिर कुछ होगा तो हम टेपिंग ही हमने किये इसलिए वो टेपिंग निकालके फिर वापस हम अटेक्श कर देंगे ओके चलिए अब मोटर व्लागिंग पर हम डाइडिक लिए अपको मिलते हैं बाइक के उपर